Welcome student, hope so all of you are fine. Today we will discuss about integumentary system of invertebrate. In previous lecture हमने बात की थी कि introduction to integumentary system. Basically integumentary system क्या होता है, ये एक Protection की एक आउटर कवरिंग होती है हर एनिमल्स की बॉडी के ऊपर। एक आउटर कवरिंग होती है जो क्या करती है, बॉडी को प्रोटेक्ट करती है बहुत से डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, और जो इंजरी होती है, जो सडन इंजरी हो सकती है हमारी बॉडी को, उससे क्या करती है, ये प्रिवेंट करती है हमारी बॉडी के ऑर्गन्स को और डिफरेंट पार्ट्स को। तो उसके अलावा वो ये कि ये टेम्परेचर रेगुलेशन के अंदर और विटामिन डी को, सनलाइट को विटामिन डी के अंदर कन्वर्ट करने के अंदर भी ये रोल प्ले करते हैं। हमने कुछ इसके फंक्शंस वगैरह पढ़े थे। तो बेसिकली आज हम बात करेंगे इन्वर्टिब्रेट के अंदर Integumentary system किस तरह का होता है। डिफरेंट एनिमल्स के अंदर, डिफरेंट invertebrates के अंदर जो Integumentary system है वो डिफरेंट होता है। किसी के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ही Integumentary system होता है और किसी के अंदर पेलिकल होती है और किसी के अंदर क्यूटिकल्स वगैरह होती हैं। तो ये इनका आज हम डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों लेक्चर को कंप्लीटली सुनिएगा ताकि आपके जहन में कोई सवाल, कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए। तो जब हम invertebrates की बात करते हैं तो सबसे पहले हम किसकी बात कर करते हैं, प्रोटोजोआ की। किसकी बात करते हैं, प्रोटोजोआ की। बेसिकली प्रोटोजोआ जो है कुछ सिंगल सेल भी होते हैं और कुछ मल्टी सेलुलर भी होते हैं। तो सबसे पहले हम सिंगल सेल्ड प्रोटोजोआ की बात करते हैं। Single celled single celled protozoa. Basically अगर हम सिंगल सेल्ड की बात करूं तो सिंगल सेल के अंदर सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। सिंगल सेल होता है, चूँकि सिंगल सेल का मतलब है कि ये प्रोटोजोआ का सिर्फ एक ही सेल होता है, सिंगल सेल होता है, मल्टी सेल नहीं होते, एक सेल होता है। तो एक सेल के अंदर क्या होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी ऑब्वियसली, आउटसाइड पे क्या होगी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी। और बेसिकली ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है सिंगल सेल की, ये स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर के हिसाब से और फंक्शंस के हिसाब से ये बिल्कुल सेम होती है। किसकी तरह, मल्टी सेलुलर प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तरह। यानी कि जो plasma membrane multi cellular protozoa के अंदर होती है, सेलुलर प्रोटोजोआ, वो वही प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है सिंगल सेल के अंदर भी ये मौजूद होती है और ये सेम फंक्शन परफॉर्म करती है जो मल्टी सेल के अंदर परफॉर्म करती है। अब बेसिकली जो प्रोटोजोआ के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, बेसिकली इसके ज़रिए से क्या होती है, डिफ्यूजन का प्रोसेस होता है। डिफ्यूजन के ज़रिए क्या होती है, गैसेस एक्सचेंज होती है, गैसेस का एक्सचेंज होता है। तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के जो सिंगल सेल प्रोटोजोआ के अंदर बहुत से फंक्शंस हैं जो ये प्ले करते हैं। मतलब गैसेस का एक्सचेंज मतलब कि जो ऑक्सीजन इन होती है और कार्बन डाइऑक्साइड आउट होती है, रेगुलेशन का सारा प्रोसेस जो है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू ही होता है। तो ये तो बेसिकली थे सिंगल सेल्ड। उसके अलावा अगर हम मल्टी सेल प्रोटोजोआ की बात करें, मल्टी सेल की, सेलुलर प्रोटोजोआ के। बेसिकली मल्टी सेलुलर की बात करें तो उनके अंदर क्या आ जाते हैं, पैरामीशियम आ जाते हैं। इनकी जो बेस्ट एग्जांपल है वो कौन सी है, पैरामीशियम। अगर मैं पैरामीशियम की बेसिकली बात करूं तो पैरामीशियम के अंदर क्या होता है कि एक पेलिकल होती है। क्या होती है? पेलिकल। पेलिकल। अब बेसिकली पेलिकल का क्या मतलब है? पेलिकल का मतलब है कि ये पेलिक्यूला लैटिन ज़बान का लफ्ज़ है पेलिक्यूला, जिसका मतलब है थिन प्रोटीन। इसका मतलब है थिन प्रोटीन पेलिकल। और बेसिकली ये अगर हम पेलिकल के ओवरऑल डेफिनेशन की बात करें तो मल्टी सेलुलर प्रोटोजोआ के अंदर क्या होता है कि एक थिक प्रोटीन होती है, थिक प्रोटीन की लेयर होती है जिसको हम पेलिकल का नाम देते हैं। और वो किस लिए के तौर पर काम करती है, as a integumentary system of protein. तो बेसिकली अगर अगर हम पेलिकल की बात करें तो पेलिकल जो है ये आउटसाइड the plasma membrane होती है, आउटसाइड the plasma membrane, ठीक है। तो ये थी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन फर्दर जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है किसको, प्रोटोजोआ को, मल्टी सेलुलर प्रोटोजोआ को। ये थी प्रोटोजोआ। अब उसके बाद हम बात करेंगे कुछ मल्टी सेलुलर invertebrates की जिनके अंदर Integumentary system कुछ डिफरेंट होता है। बेसिकली कुछ जो मल्टी सेलुलर invertebrates होते हैं, मोस्ट मल्टी सेलुलर invertebrates, ज़्यादातर जो मल्टी सेलुलर invertebrates होते हैं उनकी इंटीगोमेंट बेसिकली एक होती है एपिडर्मल सेल्स की। इनवर्टिब्रेट्स ज़्यादा जो मल्टी सेलुलर invertebrates होते हैं उनका जो इंटीगोमेंट है वो एक single layer of epithelial cells के ऊपर मुश्तमिल होता है, single layer of epithelial cells. क्या मतलब single layer of epithelial cells का, यानी कि सिंपली आप ये भी कह सकते हैं कि एपिडर्मल सेल्स, एपिडर्मल लेयर होती है एपिडर्मल सेल्स की। एपी का मतलब अपॉन और डर्मल का मतलब क्या होता है, लेयर होता है, ठीक है। यानी कि आउटसाइड the layer जो होती है अपर सर, एट सिंपली अब ये कह लें कि at the surface of an animal, ये होती है एपिडर्मल सेल्स होती हैं। अब बेसिकली एपिडर्मल लेयर के नीचे क्या होता है, एक बेसमेंट होती है। क्या होती है, बेसमेंट। और ये बेसमेंट जो है किससे मिलकर बनी होती है, connective tissues of fibres and cell से। फाइबर एंड सेल्स, ये कनेक्टिव टिश्यू के फाइबर जो है और सेल उनसे मिलकर ये बनी होती है। और बेसिकली ये पहले मैं बता चुका हूँ कि ये इन्वर्टिब्रेट की जो लेयर है एपिडर्मस, ये एट the surface होती है। और बेसिकली ये बाद औक़ात कुछ इन्वर्टिब्रेट्स के अंदर ये ग्लैंडुलर सेल से मिलकर बनी होती है। सेल्स की कुछ टाइप्स होती हैं, उनके अंदर जो ग्लैंडुलर सेल्स हैं उनसे ये मिलकर बनी होती है और ये भी बहुत से फंक्शन जो है परफॉर्म करती है। तो बेसिकली ये था एपिडर्मल सेल्स का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, जो कई सी कुछ जो मल्टी सेलुलर invertebrates होते हैं उनकी जो इंटीगोमेंट है वो एपिडर्मल सेल्स भी होती है। तो उसके बाद हम बात करेंगे किसकी, रोटीफर्स की। रोटीफर्स बेसिकली अगर मैं रोटीफर्स की बात करूँ तो रोटीफर्स ऐसे इनवर्टिब्रेट है जिनके अंदर पेलिकल के बजाय या प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बजाय क्या कौन सी होती है, क्यूटिकल होती है, क्यूटिकल लेयर होती है। बेसिकली क्यूटिकल क्यूटिक ये क्यूटिकल का मतलब होता है, ये लैटिन ज़बान का लफ्ज़ है। किसका? लैटिन का, जो किससे निकला है? क्यूटिकोला से, क्यूटी क्योला से। और इसका मतलब होता है, क्यूटिस का मतलब होता है स्किन। क्या होता है? स्किन। अगर रोटीफर्स की बात करें तो रोटीफर्स के अंदर जो क्यूटिकल्स होती है ये बेसिकली थिन होती है, थिन होती है, पतली, इलास्टिक होती है, ठीक है। और जबकि अगर हम बात करें किसकी, इंसेक्ट्स की, क्रस्टेशियंस की, शियंस की एंड इंसेक्ट्स की, अगर हम इसकी बात करें तो बेसिकली इसके अंदर भी क्यूटिकल ही होती है, लेकिन इनके अंदर जो क्यूटिकल होती है वो थिक होती है और रिजिड होती है, थिक एंड रिजिड, और ये सपोर्ट करती है बॉडी को, and support the body. Support तो वो भी करती है लेकिन उनके अंदर इलास्टिसिटी होती है रोटीफर्स के अंदर, जबकि क्रस्टेशियंस और इंसेक्ट्स के अंदर क्या होता है, ये थिक होती है और रिजिड होती है, ये जो Integumentary system होता है इनका। तो बेसिकली ये था इंसेक्ट्स के अंदर, क्रस्टेशियंस के अंदर। अब बेसिकली एक ये जो क्यूटिकल होती है इसका कुछ नुकसानात भी हैं। ये जो क्यूटिकल है इसके कोई क्यों नुकसानात इनकी, क्योंकि चूँकि ये ऐसी लेयर है स्किन की, इसका डिसएडवांटेज ये है कि ये जो क्यूटिकल है ये क्या करती है कि एनिमल की ग्रोइंग के अंदर डिफ़िकल्टी प्रोवाइड करती है, यानी कि difficulty in growing within them. Difficulty क्यों डिफ़िकल्टी, कैसे डिफ़िकल्टी प्रोवाइड करती है, यानी कि ये जो क्यूटिकल लेयर ये होती है थोड़ी सी हार्ड होती है, रिजिड होती है, ठीक है। अब ये क्या करती है कि ये जि, जिस जैसे ही स्किन के ऊपर आ जाती है तो उन स्किन को आपस में ये जकड़ लेती है, क्लोज कर देती है, ठीक है। जैसे क्लोज कर देती है तो वो क्या इंसेक्ट्स जो है, कोई भी क्रस्टेशियन जो है वो उनकी जो लेंथ के अंदर वो ज़्यादा मज़ीद ग्रो नहीं कर सकता। तो फिर ये कुछ इनवर्टिब्रेट्स क्या करते हैं, लाइक आर्थ्रोपोड्स की अगर हम बात कर लें तो ये कुछ आर्थ्रोपोड्स क्या करते हैं कि ये एक्डाइसिंग और मोल्टिंग का प्रोसेस करते हैं। किसका? एक्डाइसिंग और मोल्टिंग। ये बेसिकली एक प्रोसेस है एक्डाइसिस और मोल्टिंग का। कौन सा? एक्डाइसिस, ठीक है, या मोल्टिंग। ये ऐसा प्रोसेस है, इस प्रोसेस के अंदर क्या होता है कि एनिमल क्या करते हैं कि अपनी जो आउटर लेयर होती है, शेडिंग होती है, आउटर लेयर होती है, उसको क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं और अपने अंदर एक नई स्किन पर डेवलप कर लेते हैं। जैसे ही अंदर नई स्किन डेवलप हो रही होती है, ऊपर वाली जो शेडिंग है वो रिमूव हो जाती है, ठीक है। तो इससे क्या करते हैं, फिर अपने थोड़ा सा ग्रोइंग भी कर लेते हैं और इनकी जो नई स्किन है वो भी इनके बॉडी के ऊपर डेवलप हो जाती है। तो बेसिकली ये था किसका, क्रस्टेशियंस का। उसके बाद हम बात करेंगे कुछ कोरल्स की और हाइड्रा की।
लाइक नाइडेरियंस जो ऐसे एनिमल्स हैं उनके हम बात करेंगे। बेसिकली अगर हाइड्रा की नाइडेरियंस की बात करूँ, नाइडेरियन के अंदर सबसे पहले हम हाइड्रा की बात करते हैं। हाइड्रा के अंदर कौन सी लेयर होती है? हाइड्रा के अंदर क्या होती है? एपिडर्मस लेयर होती है, जो फ्यू सेल लेयर थिक होती है। जो पहले एपिडर्मस के मैंने बता दिया, एपी का मतलब पर, अपॉन, और डर्मिस का मतलब होता है लेयर। इनकी जो एपिडर्मस होती है ये क्या करती है, इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिज्म से और डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करती है हाइड्रा के अंदर। उसके बाद अगर हम कोरल्स की बात करें, किसकी? कोरल्स की, ये भी क्या नाइडेरियंस ही हैं। अगर कोरल्स की बात करें तो बेसिकली कोरल्स के अंदर एक म्यूकस ग्लैंड होता है। कौन सा? Mucus gland. ये म्यूकस ग्लैंड क्या करता है? ये म्यूकस ग्लैंड ये करता है कि सिक्रेट करता है कैल्शियम कार्बोनेट को, calcium C A C O three, calcium carbonate को सिक्रेट करता है। वो कैल्शियम कार्बोनेट क्या करते हैं कि इनके इर्द गिर्द एक शेल जो है वो बना देते हैं, जिसको हम शेल का नाम देते हैं, ठीक है, शेल्स का नाम देते हैं। अब बेसिकली जो आउटर, इनकी जो आउटर लेयर होती है वो ये कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बनी होती है, जो कौन सिक्रेट करता है? म्यूकस ग्लैंड सेल सिक्रेट करता है। इनके जो शेल्स होते हैं ये एज आ प्रोटेक्टिव कवरिंग के तौर पर वर्क करते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कुछ पैरासाइटिक फ्लक्स की और टेपवर्म्स की। पैरासाइटिक फ्लुक्स की एंड टेपवर्म्स की टेपवर्म्स की बेसिकली अगर मैं पैरासाइटिक फ्लक्स की बात करूं या टेपवर्म्स की बात करूं तो इनके अंदर क्या होता है, एक टीगोमेंट होता है। टीगोमेंट का मतलब ही क्या होता है, टू कवर करना, पोन कवर करना। बेसिकली इनकी जो आउटर कवरिंग होती है एक कम्प्लेक्स साइनिकाइटियम से, ठीक है, इनकी आउटर कवरिंग जो है तो कवरिंग एक कम्प्लेक्स सिनकाइटियम सिनकाइटियम से मिलकर बनी होती है। उस कम्प्लेक्स सिनकाइटियम को हम टीगोमेंट का नाम देते हैं। ये टीगोमेंट क्या करती है बेसिकली, इसका जो मेन फंक्शन क्या होता है, ये न्यूट्रिएंट की इंजेक्शन भी करती है, प्रोटेक्शन भी करती है और against digestion by host enzymes, यानी कि इनका जो न्यूट्रिएंट की इंजेक्शन करना, यानी कि न्यूट्रिएंट को इंजेस्ट भी करती है और डाइजेशन के अंदर भी इनकी ये रोल प्ले करती है। ये टीगोमेंट जो होती है ये बहुत से फंक्शंस प्ले करती है। न्यूट्रिएंट के इंजेक्शन के अलावा इनका क्या फंक्शन होता है, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है डाइजेशन बाय अगेंस्ट होस्ट, यानी कि अगर कोई बैक्टीरिया जो है, कोई वायरस जो है इनके ऊपर कोई अटैक करता है तो ये उनकी डाइजेशन करती है, ये स्किन जो है उनको डाइजेस्ट कर देती है होस्ट एंजाइम्स को, ताकि वो कोई डिजीज़ ना काज कर सके, कोई इनको नुकसान ना पहुंचा सके। तो ये बेसिकली पैरासाइटिक फ्लक्स के अंदर कम्प्लेक्स सिनकाइटियम की एक लेयर होती है जिसको हम टीगोमेंट का नाम देते हैं। उसके बाद अगर हम निमाटोड्स और एनिलिड्स की बात करें, निमाटोड्स की एंड एनिलिड्स की, Basically nematodes और एनालिड्स की बात करें तो इनकी जो एपिडर्मिस होती है वन सेल थिक होती है, यानी कि फ़र्ज़ कर लें कि ये एक सेल है, ठीक है, एक सेल ये इस तरीके से इनकी ये एक एक सेल की, ये ऐसा नहीं होता कि ऊपर भी सेल हो, एक क्लस्टर फॉर्म नहीं होती, सिर्फ एक से वन सेल लेयर थिक होती है, एक लेयर बनी होती है इनकी एक एक सेल की। ये क्या क्या करती है कि ये secreted secreted multi layered cuticle, one layer thick जो है ये क्या सिक्रेट करती है, वन सेल थिक सिक्रेट, क्या चीज़ सिक्रेट करती है, multi layered cuticle, multi layered cuticle. अब आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि मल्टी लेयर्ड क्यूटिकल की क्यूटिकल की जैसे जब मल्टी लेयर्ड हो जाएंगी यानी कि अब बहुत से क्यूटिकल्स हो जाएंगे तो कितना फंक्शंस इनके अंदर परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हम इकाइनोडर्म्स की बात करें, किन की, इकाइनोडर्म्स की, इकाइनोडर्म्स के अंदर कौन सी एपिडर्मिस होती है। अब बेसिकली जो इंटीगुमेंट होती है इकाइनोडर्म्स की वो मुश्तमिल होती है थिन सीलिएटेड एपिडर्मिस के ऊपर। किसके ऊपर, थिन सीलिएटेड, यानी कि इनकी जो एपिडर्मिस होती है वो सीलिएटेड होती है, सीलिया इनके ऊपर बने होते हैं, सीलिएटेड एपिडर्मिस। और बेसिकली इसके अलावा क्या होता है कि कनेक्टिव टिश्यू डर्मिस कंटेनिंग जो कैल्शियम कार्बोनेट होते हैं, यानी कि इनके ऊपर कनेक्टिव टिश्यूज़ होते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज़ जो कुछ मुश्तमिल होते हैं किसके ऊपर, कैल्शियम कार्बोनेट के ऊपर। अब जिस तरीके से हमने पढ़ा कि इनके अंदर नाइडेरियंस के अंदर नाइडेरियंस के अंदर जो कोरल्स होते हैं उनके एक म्यूकस ग्लैंड क्या करता है, प्रोड्यूस कैल्शियम कार्बोनेट प्रोड्यूस करता है। अब बेसिकली इनकी जो एपिडर्मिस होती है, बाहर वाली लेयर होती है, उसके ऊपर एक सीलिया होते हैं और वो सीलिया जो है किसके ऊपर मुश्तमिल होते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज़ के ऊपर, और वो कनेक्टिव टिश्यू के ऊपर क्या मौजूद होती है, कैल्शियम कार्बोनेट मौजूद होते हैं, जिनको बहुत सी ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद लास्ट पे आ जाते हैं आर्थ्रोपोड्स। आर्थ्रोपोड्स बेसिकली अगर मैं आर्थ्रोपोड्स की बात करूँ तो आर्थ्रोपोड्स के अंदर एक कम्प्लेक्स इन्वर्टिब्रेट इंटीगुमेंट होता है, यानी कि इनका जो कंप इनका जो इंटीगुमेंट होता है एक स्पेशलाइज्ड एक्सोस्केलेटन होता है, स्पेशलाइज्ड एक्सोस्केलेटन, ठीक है। यानी कि अब अब चूंकि आर्थ्रोपोड्स हैं इनके अंदर एक कम्प्लेक्स होता है, लाइक जैसा कि अगर हम बात करें मोलस्कस की, मोलस्कस की तरह ये भी ऐसे इन्वर्टिब्रेट है जिनके अंदर हर चीज़ कम्प्लेक्स होती है, क्योंकि इनके अंदर वेरिएशंस बहुत ज़्यादा वेरिएशंस आ चुकी होती हैं आर्थ्रोपोड्स के अंदर। तो इनके अंदर स्पेशलाइज्ड एक्सोस्केलेटन होता है जो इनको क्या करता है, एज आ Integumentary system के तौर पर वर्क करता है, जिनको क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो बेसिकली ये थे इन्वर्टिब्रेट्स कुछ जिनको आज हमने Integumentary system के बारे में डिस्कस करना था। तो ये था आज का हमारा लेक्चर। Okay, thank you.